नमस्कार, भारत के पहले mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। इस खास न्यूज बुलेटिन में खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर।
उर्जित पटेल होंगे आरबीआई के नए गवर्नर, 4 सितंबर को रघुराम राजन होंगे रिटायर्ड। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने ट्वीट कर दी बधाई। तुर्की के गाजियांटेप शहर में शादी समारोह के दौरान हुआ बम धमाका, 30 लोगों की मौत, चौरानवे घायल। बम धमाके में आईएस की भूमिका आई सामने। पीएम मोदी ने नेपाल के नए प्रधानमंत्री प्रचंड को भारत आने का दिया न्योता। कहा, भारत नेपाल के रिश्ते न सिर्फ दो सरकारों के बीच बल्कि दो देशों के लोगों के बीच। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता ने पीएम मोदी पर साधा निशाना। ममता बोली, मोदी सरकार तानाशाह, हालात इमरजेंसी से भी बदतर। सिल्वर और ब्रॉन्ज के बाद अब गोल्ड की उम्मीद। रियो ओलंपिक के आखिरी दिन पहलवान योगेश्वर दत्त का मुकाबला, पहले भी जीत चुके हैं Olympic ब्रॉन्ज।
और अब देखते हैं आज की कुछ और बड़ी खबरें।
आरबीआई के डिप्टी गवर्नर उर्जित पटेल ही अब आरबीआई के गवर्नर के तौर पर नियुक्त किए जाएंगे। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने उर्जित पटेल को ट्वीट कर बधाई दी है। साथ ही जेटली ने विश्वास जताया है कि Urjit Patel reserve bank governor के तौर पर भारत के आर्थिक विकास में बेहतर योगदान करेंगे। पटेल को आरबीआई का 24वां गवर्नर नियुक्त किया गया है। 4 सितंबर को मौजूदा गवर्नर रघुराम राजन के पद छोड़ने के बाद वो गवर्नर का पदभार ग्रहण करेंगे। राजस्व सचिव हंसमुख अधिया ने भी पटेल को अपनी शुभकामनाएं दी है। भारतीय स्टेट बैंक की चेयरपर्सन अरुंधति भट्टाचार्य ने कहा कि पटेल मौद्रिक नीति रूपरेखा को संस्थागत रूप देने के काम में शामिल रहे हैं। रिजर्व बैंक गवर्नर के तौर पर उनकी नियुक्ति से नीतियों में निरंतरता का संकेत मिलता है। सीरिया बॉर्डर के पास तुर्की के गाजियांटेप शहर में एक शादी समारोह के दौरान हुए हमले के दौरान कम से कम 30 लोगों के मारे जाने की खबर है। इस हमले में चौरानवे लोग घायल हुए हैं। स्थानीय गवर्नर के कार्यालय ने इस बाबत जानकारी दी है। उन्होंने कहा, हम इस हमले को अंजाम देने वालों की निंदा करते हैं। इससे पहले येरलिकाया ने इस हमले को घृणित आतंकवादी हमला करार दिया था। हालांकि ये अभी तक साफ नहीं हुआ है कि यह हमला किसने करवाया है, लेकिन सत्ताधारी जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी के सांसद समील तैयार ने कहा, शुरुआती जानकारी के मुताबिक हमले के पीछे आईएस का हाथ बताया जा रहा है। रियो ओलंपिक खेल में एक ब्रॉन्ज आ गया, एक सिल्वर आ गया और अब एक गोल्ड भी आ जाएगा। मुझे पूरी उम्मीद है पहलवान जी गोल्ड जरूर लाएंगे। ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली पहलवान Sakshi Malik ने ये बात कही।
बता दें कि योगेश्वर दत्त को उनके सभी साथी पहलवान जी कहकर बुलाते हैं। रियो में आखिरी दिन अब से कुछ ही घंटों बाद लंदन ओलंपिक के पदक विजेता योगेश्वर दत्त मैट पर होंगे। सवा सौ करोड़ भारतीयों की निगाहें इस पैंसठ किलोग्राम वर्ग पहलवान पर होगी। योगेश्वर दत्त का पहला मुकाबला मंगोलियाई खिलाड़ी गैंजोरिजन मंडाखन रन से होगा। ऐसे में योगेश्वर के सामने चुनौती बड़ी है, लेकिन सुशील कुमार की तरह ही उनके सामने भी इतिहास रचने का ये बड़ा मौका है। भारतीय कनाडाई सिख सांसद बर्दिश छग्गड़ को कनाडा के हाउस ऑफ कॉमन में सरकार का नया नेता नामित किया गया है। वो देश में सदन की पहली महिला नेता बनी है। वाटरलू से सांसद 36 वर्षीय छग्गड़ लघु व्यापार एवं पर्यटन मंत्री है। वो भारतीय मूल के उन उन्नीस उम्मीदवारों में शामिल है जो पिछले साल के आम चुनाव में जीते थे। छग्गड़ ने संवाददाताओं से कहा, ये शानदार अवसर है। मैं अपनी पूरी जिंदगी राजनीतिक प्रक्रिया में शामिल रही हूँ। मैं जानती हूँ कि लोकतंत्र को कैसा दिखना चाहिए। लोकतंत्र का कनाडा के लोगों के साथ जुड़ाव है। यही हमारे प्रधानमंत्री का नेतृत्व है और इसलिए पूरी सरकार का रुख कनाडा के लिए काम करने का होगा। आपको बता दें कि वो डोमिनिक लेब्लांक का स्थान लेने जा रही है। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने उम्मीद जताई कि छग्गड़ एक समर्थ उत्तराधिकारी साबित होंगी। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह को शनिवार को गोवा आरएसएस प्रमुख सुभाष वेलिंगकर की अगुवाई वाले संगठन के सदस्यों ने काले झंडे दिखाए। संगठन प्राथमिक स्कूलों में क्षेत्रीय भाषाओं को शिक्षा का माध्यम बनाने की पैरवी कर रहा है और राज्य में अंग्रेजी माध्यम के स्कूलों में सरकारी अनुदान रोकने की भी मांग कर रहा है। ये घटना तब हुई जब अमित शाह पणजी के पास में बीजेपी कार्यकर्ता की एक सभा को संबोधित करने के लिए जा रहे थे। भारतीय भाषा सुरक्षा मंच वेलिंगकर की अगुवाई वाला संगठन है। ये अंग्रेजी माध्यम के स्कूलों को सरकारी अनुदान को वापस लेने की मांग कर रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नेपाल के साथ दोस्ती के पारंपरिक रिश्तों को और बेहतर बनाने का संकल्प जताते हुए वहां के नए प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड को भारत की यात्रा पर आमंत्रित किया है। पीएम मोदी ने नेपाल के उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री बिमलेंद्र निधि के मार्फत ये आमंत्रण दिया। प्रधानमंत्री कार्यालय के एक बयान में बताया गया है कि मुलाकात के दौरान पीएम मोदी ने प्रचंड के नेतृत्व वाली नई सरकार को अपनी शुभकामनाएं दी और अपनी सुविधा अनुसार भारत की जल्द से जल्द यात्रा पर आमंत्रित किया। पीएम मोदी ने कहा कि भारत और नेपाल के बीच के रिश्ते सिर्फ दो सरकारों के बीच नहीं बल्कि दोनों देशों के लोगों के बीच है और भारत नेपाल के लोगों के साथ दोस्ती और पारिवारिक रिश्तों के इस पारंपरिक बंधन को मजबूत करने के लिए प्रतिसंकल्पबद्ध है। अफगानिस्तानी प्रदर्शनकारियों के एक समूह ने चमन स्थित बाब ए दोस्ती द्वार पर हमला कर दिया और पाकिस्तानी ध्वज जला दिया। इसके बाद पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ सटी अपनी सीमा अनिश्चित काल के लिए बंद कर दी है।
परिणाम स्वरूप दोनों देशों के बीच व्यापार लादान में शामिल और अफगानिस्तान में नाटो बलों को जरूरी सामान की आपूर्ति करने वाले ट्रकों की आवाजाही रुक गई है। सूत्रों ने कहा कि अपने देश का सत्तानवे स्वतंत्रता दिवस मना रहा अफगानी नागरिक बड़ी संख्या में सीमा पार स्पिन बोल्दक शहर की सड़कों पर मार्च करने के बाद मैत्री द्वार के पास एकत्रित हुए थे। उनके हाथों में बैनर और तख्तियां थी जिन पर पाकिस्तानी विरोधी नारे लिखे थे। Punjab के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल ने आज दोबारा दोहराया कि Chandigarh पर केवल Punjab का हक है और Congress ने राज्य से बड़ा भेदभाव करके इसे राज्य से छीना है। बादल ने यहां Sant Harchand Singh Longowal की इकतीसवीं बरसी के मौके पर राज्य स्तरीय श्रद्धांजलि समारोह में पत्रकारों से बातचीत में कहा कि देश में कहीं भी और ऐसी मिसाल नहीं है जहां किसी राज्य को उसकी राजधानी से बेमुख किया गया हो, लेकिन Punjab के साथ बड़ी ज्यादती करते हुए Congress की केंद्र में रही सरकार ने Chandigarh को उसे नहीं दिया, जबकि 1980 के दशक में तत्कालीन प्रधानमंत्री ने इस संबंध में लोकसभा में घोषणा भी कर दी थी। बादल ने कहा, कोई इस तथ्य से इनकार नहीं कर सकता है कि मूल राज्य Punjab का उसकी राजधानी शहर Chandigarh पर पूर्ण अधिकार है। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने नरसिम्हा राव पर निशाना साधा है। जेटली ने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव कोई बड़े आर्थिक उदारवादी नहीं थे और उन्होंने नेहरूवादी अर्थव्यवस्था की विफलता के चलते मजबूरी में सुधारों की शुरुआत की थी। उनके मुताबिक नेहरूवादी अर्थव्यवस्था से भारत पीछे रह गया था, जबकि उसके दक्षिण पूर्व एशियाई सहयोगी आगे निकल गए थे। जेटली ने कहा कि सरकार द्वारा लिए गए कर्ज का भुगतान नहीं कर पाने की स्थिति से बचने के लिए राव नेहरूवादी सोच से बाहर निकलने के लिए मजबूर थे, जिनके शासनकाल में उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधारों की शुरुआत हुई। जेटली ने कहा कि नरसिम्हा राव कोई बड़े आर्थिक सुधारक या बड़े आर्थिक उदारवादी नहीं थे। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने पीएम नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। ममता ने मोदी सरकार को तानाशाह जैसा बताया। उन्होंने कहा, मोदी सरकार के आते ही देश में आपातकाल से भी बदतर हालात पैदा हो गए हैं। नाराज ममता ने नीति आयोग का लेटर लहराते हुए मीडिया कर्मियों से ये बात कही। ममता ने सहयोगी संघवाद का जिक्र करते हुए कहा, वे वास्तव में राज्य और लोकतंत्र को डरा रहे हैं। ये कुछ और नहीं तानाशाही है। मैं जानना चाहती हूँ, क्या वे लोग देश में राष्ट्रपति प्रणाली वाली सरकार चला रहे हैं? उन्होंने कहा, मैंने अब तक इतनी घमंडी सरकार नहीं देखी। यही कारण है कि जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान का मुद्दा भी तबाही का रूप लेता जा रहा है। गुजरात के सुरेंद्र नगर जिले में 2012 में पुलिस गोलीबारी में दलितों की मौत के मामले में राज्य सरकार ने विशेष जांच दल बनाया है। एसआईटी का गठन ऐसे समय में किया गया है जब सोमवार को गांधीनगर में एक दलित सम्मेलन होने वाला है। दलित संगठन अपने समुदाय पर हो रहे अत्याचारों को लेकर राज्य सरकार को ज्ञापन सौंपेंगे। ऐसे में एसआईटी के गठन को सरकार की तरफ से दलितों का गुस्सा शांत कराने की कोशिश माना जा रहा है। ऊना में दलित युवकों की पिटाई के बाद दलितों का तीसरा सम्मेलन गांधीनगर में होने जा रहा है। आपको बता दें कि 2012 में सुरेंद्र नगर के थानगढ़ में एक मेले में दलित और कुछ सवर्णों में झगड़ा हुआ था। जब दलित इस मामले की शिकायत लेकर थानगढ़ पुलिस थाने गए तो दलित और पुलिस के बीच झड़प हो गई, जिसमें दो नाबालिगों समेत तीन दलितों की मौत हुई थी। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान और सिंगर अरिजीत सिंह का कोल्ड वार कुछ ही दिनों पहले खूब सुर्खियों में था। हाल ही में मीडिया में आई खबरों के अनुसार दोनों के बीच अब सब ठीक हो गया है। इसके साथ ही अरिजीत सलमान की फ़िल्म ट्यूबलाइट में एक सोलो गाना गा सकते हैं। फ़िल्म में सलमान के साथ चाइनीज़ एक्ट्रेस जुहू नज़र आएँगी। सलमान को लेकर अरिजीत का कहना है कि वो हमेशा से सलमान के फ़ैन है। बता दें कि कुछ समय पहले अरिजीत ने फेसबुक पर एक खुला खत लिखकर सलमान से माफ़ी मांगी थी और गुजारिश की थी कि उनका गाना फ़िल्म सुल्तान में रहने दे। जब इसका कोई जवाब नहीं मिला तो अरिजीत ने सलमान के घर जाकर भी उनसे माफ़ी मांगी, लेकिन इसका भी कोई असर नहीं हुआ। इससे पहले एक अवार्ड फ़ंक्शन के दौरान सलमान और अरिजीत के बीच छोटी सी नोक झोंक हुई थी जो मजाकिया थी। कहा जा रहा था कि सालों पहले हुई इस बात को शायद सलमान दिल से लगाकर बैठे रहे, इसलिए पहले किक और फिर सुल्तान से अरिजीत का गाना हटवा दिया था, लेकिन लगता है अब सलमान ने अरिजीत को माफ़ कर दिया है।
खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की पल पल की खबरों के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी के साथ।